नमस्कार, मैं हूं काव्या कौशिक और आप देख रहे हैं Bihar InShots. इन दिनों बिहार का मौसम का मिजाज बदला हुआ है। पिछले चार पाँच दिनों की बात कर ले तो मौसम में लगातार बदलाव देखने को मिल रहा है। वहीं बिहार के कई जिलों में कहीं बारिश हो रहा है तो कहीं तेज धूप भी निकल रही है। ऐसे में आपको बता दें कि मौसम विभाग के द्वारा भी अलर्ट जारी किया गया है। वहीं आपको बता दें कि इधर पटना, बक्सर सहित चौदह जिलों में बुधवार को बारिश होने की आसार है, यानी कि आज बारिश होने के आसार है। इस दौरान कहीं कहीं ओले और बिजली भी गिर सकती है। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। सोमवार देर रात बक्सर, औरंगाबाद, कैमूर, सासाराम सहित आठ जिलों में छियासठ एम एम बारिश भी रिकॉर्ड की गई है। ऐसे में आपको बता दें कि पिछले में बिहार के चार पाँच दिनों से मौसम का मिजाज बदला हुआ है। कई हिस्सों में तेज हवा के साथ हल्की बारिश भी हुई है। मौसम विभाग के अनुसार आज यानी बुधवार को तापमान सामान्य से नीचे रहेगा। सुबह सुबह लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिलती रहेगी। वहीं आपको बता दें कि मौसम में लगातार बदलाव देखने को मिल रहा है। ऐसे में किसानों को सबसे ज़्यादा क्षति हो रही है, क्योंकि आम और लीची का फसल जो है वो बर्बाद हो रहा है। कहीं ना कहीं ओले गिरने से ये फसल और फल जो है बर्बाद हो रहे हैं, तो किसानों को सबसे ज़्यादा इससे नुकसान हो रहा है। लेकिन मौसम गर्मी की बात करें तो गर्मी से लोगों को राहत महसूस हो रही है। वहीं आज राजधानी पटना में बारिश होने के आसार भी बताए जा रहे हैं। आपको बता दें कि तापमान में उतराव चढ़ाव होने से सर्दी, खांसी, बुखार और डायरिया के पेशेंट भी बढ़ गए हैं। मौसम विभाग के अनुसार 27 अप्रैल तक तापमान सामान्य से नीचे रहेगा, लेकिन 28 अप्रैल से तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी, ऐसा मौसम विभाग का मानना है। वहीं आपको बता दें कि अभी कुछ राज्यों में पूर्वा हवा चल रही है जो बंगाल की खाड़ी से नमी लिए आ रही है। इसके साथ ही राजस्थान से लेकर उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड होते हुए बंगाल की खाड़ी तक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय है। इसके साथ ही आपको बता दें कि ये जो गर्मी में उतराव चढ़ाव से खांसी सर्दी में भी काफ़ी लोगों मरीज़ बढ़ गए हैं। ऐसे में आप बचाव करें खुद का, क्योंकि मौसम का मिजाज बिहार में लगातार बदल रहा है। पिछले चार पाँच दिनों से भी मौसम काफ़ी ज़्यादा बदलता हुआ नजर आ रहा है। बिहार के कुछ जिलों में बारिश हो रहा है तो कुछ कुछ जिलों की अगर बात कर ले तो भीषण गर्मी भी पड़ रही है। ऐसे में मौसम विभाग लगातार अपडेट दे रहा है, चेतावनी दे रहा है, अलर्ट जारी कर रहा है। ऐसे में आप भी सतर्क हो जाए, क्योंकि बदलते मौसम के साथ तबीयत सबसे ज़्यादा खराब होती है। खांसी, सर्दी और बुखार भी हो सकते हैं। आप सावधान रहें, सतर्क रहें। हालांकि आज राजधानी पटना की अगर बात कर ले तो बारिश होने के आसार बताए जा रहे हैं, वहीं ओला भी गिरने के आसार बताए जा रहे हैं। ऐसे में मौसम विभाग भी अलर्ट जारी कर दिया है। आप भी सतर्क हो जाए, सावधान हो जाए। बारिश होने से मौसम का मिजाज बदलेगा, तापमान में कमी आएगी, तापमान सामान्य से नीचे रहेगा। लेकिन वही बता दें कि 27 अप्रैल तक ये तापमान जो है सामान्य से नीचे रहेगा। लेकिन आपको बता दें कि 28 अप्रैल से फिर से गर्मी में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, ऐसा मौसम विभाग का मानना है। तो आप भी सतर्क हो जाए, सावधान हो जाए, क्योंकि मौसम विभाग अलर्ट जारी किया है। हालांकि बदलते मौसम में सबसे ज़्यादा खांसी, सर्दी और बुखार होता है, तो आप सतर्क हो जाएं। और वहीं अगर नुकसान की बात कर ले इस आंधी बारिश से, तो सबसे ज़्यादा नुकसान किसानों को हो रहा है। लीची और आम की फसल में सबसे ज़्यादा नुकसान किसानों को भुगतना पड़ रहा है। तो फिलहाल के लिए खबर में इतना ही। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।